Hello friends, welcome to tulips tips for you. कैसे हैं आप? आई होप अच्छे होंगे और कुछ ना कुछ क्रिएटिव कर रहे होंगे। तो दोस्तों, ये जो आप देख पा रहे हैं ये मेरे indoor plants हैं जो मैंने अपने घर में लगा रखे हैं। आज आपको मैं अपने सभी indoor plants की सेहत का राज बताने वाली हूँ कि मैं ऐसा क्या करती हूँ कि मेरे सारे प्लांट्स स्वस्थ, घने, चमकदार और हरे भरे हैं। तो दोस्तों, मैं बताऊंगी कि प्लांट्स के लिए एक फ्री का fertilizer जो पौधे के लिए अमृत के समान है और जिसके लिए हमें एक रुपया भी खर्च नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, ये एक ऐसा मैजिक fertilizer है जो कि इंस्टेंट प्लांट्स पर जादू करता है और तीन चार बार अगर रिपीट करें तो प्लांट्स की हरियाली बढ़ा देता है। केयर अगर हम प्रॉपर तरीके से करें तो बिना किसी एक्स्ट्रा कॉस्ट के प्लांट्स को हेल्दी रखा जा सकता है। दोस्तों, ज़्यादातर व्यूअर्स ये कहते हैं कि indoor plants की सेहत गिरती जा रही है और पत्तियां पीली भूरी पड़ती जा रही हैं। तो इसका राज शेयर करती हूँ आपसे। ये जो आप देख पा रहे हैं ये पानी की बकेट है जो मैंने अपने घर के छत पे रख रखी है। जब भी बारिश होती है मैं बारिश का पानी स्टोर कर लेती हूँ एक या दो बारिश होने के पश्चात, क्योंकि पहली और दूसरी बारिश में सल्फेट्स ज़्यादा होते हैं तो थोड़ा सा एसिडिक ज़्यादा हो जाता है वाटर, इसलिए दो तीन बारिश होने के पश्चात में पानी को स्टोर करती हूँ। तो दोस्तों, आपको मैं ये बताऊंगी कि किस तरह से मैं अपने प्लांट्स की हेल्थ को सुधार लेती हूँ, कितना पानी देती हूँ और क्या-क्या बेनिफिट्स है प्लांट्स पर इसके, और प्लांट्स पर ये किस तरीके से कार्य करता है। तो बेनिफिट्स की श्रृंखला में सबसे पहले बताती हूँ कि रेन वाटर में ऑक्सीजन का हायर लेवल होता है। दोस्तों, ये नल के पानी में पाए जाने वाले जो हानिकारक मिनरल्स हैं, एडिटिव्स हैं, उनसे मुक्त होता है। दूसरा इसका बेनिफिट ये है कि रेन वाटर सोइल में मॉइस्चर को बनाए रखता है और मिट्टी में जो माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं और मिनरल्स होते हैं उनको रिलीज़ करता है। दोस्तों, ये 100% सॉफ्ट नेचर का, अ, पानी है क्योंकि इसमें टैप वाटर की तरह क्लोरीन जैसे ट्रीटिंग केमिकल्स नहीं होते हैं जो कि अपने नगर पालिका वाले पानी में आते हैं। उसमें, अ, हानिकारक बैक्टीरिया को नष्ट करने के लिए क्लोरीन, क्लोरीन मिलाई हुई होती है, वो इसमें नहीं होती है, जो कि फूलों और पौधों के लिए सॉफ्ट रहता है। दोस्तों, थोड़ा-थोड़ा ये एसिडिक भी होता है। इसकी पीएच लेवल 5.5 से 6.5 के बीच में रहती है और ज़्यादातर गार्डनर्स को पता है कि प्लांट्स ज़्यादातर इसी पीएच लेवल को पसंद करते हैं, इसलिए सारे प्लांट्स के लिए लगभग बहुत अच्छा रहता है। दोस्तों फ्रेंड्स, समय के साथ साथ सोइल में साल्ट और केमिकल्स जमा होकर सोइल को प्लांट के लिए अनफिट से कर देते हैं। तो रेन वाटर इन केमिकल्स और साल्ट को डाइल्यूट करके मिट्टी को सॉफ्ट बनाता है। कलेक्ट किया, किया हुआ जो रेन वाटर होता है दोस्तों, उसमें बहुत सारे ढेर सारे कार्बनिक पदार्थ होते हैं जो कि अपने प्लांट्स को लाइट fertilizer की तरह कार्य करके और प्लांट को ग्रीन बना देते हैं। nitrates भी इसमें प्रचुर मात्रा में होते हैं बहुत सारे, जो कि पौधे की हरेपन के लिए बेस्ट हैं और पौधे के लिए आवश्यक नाइट्रोजन युक्त यौगिक मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं जो कि रेन वाटर में पाया जाता है। तो फ्रेंड्स, टेप वाटर में क्लोरीन, फ्लोराइड, कैल्शियम, मैग्नीशियम की बहुत बड़ी मात्रा होती है जो कि टेप वाटर को हार्ड बनाती है और वो वाटर हार्ड होने से प्लांट सेल्स पर कठोर हो सकता है, जिससे पत्तियाँ पीली भूरी पड़ने लग जाती हैं, जबकि रेन वाटर में इसकी लिमिटेड मात्रा होती है। दसवां इसका बेनिफिट ये है कि कैक्टस और सुकुलेंट पानी को पसंद नहीं करते क्योंकि पानी उनके सॉफ्ट हिस्से को ख़राब कर देता है, लेकिन रेन वाटर के पानी में अधिक ऑक्सीजन होने से उनको कम घुटन देती है। इसी कारण से कैक्टस और सुकुलेंट्स भी इसको पसंद करते हैं। यही कारण है कि बारिश का पानी जादुई है। तो दोस्तों, आप भी इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।